सबसे पहले आप सबको दीपावली की धेर सारी शुब कामना है तो आए देखते हैं कि हम छोटी छोटी चीजों से किस तरीके से हमारे हों को सुंदर तरीके से हम डेकोरेट कर सकते हैं तो आप जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि हमने सबसे पहले कॉर्नर से स्टार्ट किया है और गाइस यकीन वानिए अगर आपने कॉर्नर को अच्छी तरह से डेकोरेड किया हुआ है तो आप अपने होम इंटिरियर की जो ब्यूटी है उसको आप 40% तो आप ऐसे ही बढ़ा द सकते हैं उसमें आप फ्लोटिंग कैंडल डाल सकते हैं और यह देखिए जब हमने सारी कैंडल को जला दिया है तो इते कितना संदर दिखाए दे रहा था अब नेक्स्ट पार्ट आता है कॉफी टेबल का यानि की सेंटर टेबल का तो देखे सेंटर टेबल के लिए भी आप उनको इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं तो देखिए यहां पर किस तरीके से मैंने जो मेरा वास की जो हाइट है उसके हिसाब से मैंने इन फ्लॉवर्स को कट किया थाकि वह अंदर उसमें डिप हो जाए पानी में और इस तरीके से मैं रख रही हूं अब आप चाहें तो इन में आप अर्टिफिशल फ्लॉवर्स भी रख सकते हैं लेकिन अगर आप इन में नैचरल फ्लॉवर्स और नैचरल लीवस अगर आप डालेंगे तो वह जादा खुबसूरत दिखाई रेंगे एक चीज गाइस हमेशा ध्यान रखिए जबी भी आप इस तरह का कुछ सें नहीं कर पाएंगे तो अब देखे हमने यहां पर फ्लॉवर्स लगा दिये थे उसके बाद में हम इन वासस को भर देंगे और इसके बाद में पानी बढ़ने के बाद में मैं इसके ओपर इस तरह से यह कैंडल रख दूँगी और फिर हम इन कैंडल को बर्न कर देंगे और पर देखे भाई तयोहार का टाइम है तो काजू बदाम तो चाहिए गेस्ट के लिए और यहां पर एक बुद्दा का स्टैचू रखके मैंने सिंपल से फ्लॉवर्स रख दिये हैं तो देखे हमने ज्यादा कुछ यहां पर एफट नहीं डाला है और बहुत ही सिंपल तरीक के लिए आपके पास में बहुत हाई-फाई या बहुत महंगी चीजें होना बहुत ज़रूरी होता है आप चुटी-चुटी चीजों को लेके भी और इसमें अपनी थोड़ी सी क्रियेटिविटी डाल के भी आप जो है उसको बहुत ही सुंदर लुक दे सकते हैं तो यह दे रखी है ट्रे के ऊपर मैं इस तरह से अपनी टी लाइड ते यह बैटरी ओपरेटेग टी-लाइड और मैं इसलिए यूज कर रही हूं क्योंकि मैं इसके ऊपर उल्टा आपना वाइन ग्लास रखना चाहती हूं इसके अंदर मैंने कुछ लीफ्स ह्भी डाल दी हैं ताकि व या पीते हैं आप वह वाले ग्लासेज भी यूज कर सकते हैं और यह देखें यहां पर मैंने सुन्दर सी हांडी रखी हैं जिनके अंदर अगेन मैंने काजू बदाम रखा है मिठाया तो हम बाद में सर्व करेंगे इसे ही खाने के साथ में पकवान देंगे इसे ही लेकिन टे को डाइनिंग टेबल के ऊपर बिल्कुल डेकोरेट करके रख दीजिए बिल्कुल सजा के रख दीजिए ताकि जब आपके गेस्ट आए तो आप उनके साथ जादा से जादा समय बिता सके बजाए इसके कि आप अप अप लगे हुए हैं टेबल जमाने के लिए और आब यह देखिए हमने यहां पर इस तरीके से डेकोरेट कर दिया है कंप्लीट हो गया है डेकोरेशन और जब हमने इन कैंडल्स को बन कर दिया है उसके बाद में देखिए आपका यह टेबल डेकॉर कितना खुबसरत दिखाई दे रहा है तो एक चीज़ का अप हमेशा ध्यान रख आपका क्या विचार है इस बारे में मुझे जरूर बताईएगा तो गाइस मैं आपसे कहना चाहती हूं कि मेरे चैनल पे यह डेकॉर टेप्स जो है यह तो बस एक शुरुआत है अभी और भी इस तरह के मैं आपको टेबल डेकॉर दिखाने वाली हूं जो की बहुत ही एज है और बहुत ही कम खर्चे में आप बना सकते हैं तो मेरे साथ बने रहिए देखते रहिए डिजाइन इन क्रियेटिविटी चैनल और मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलिए लाव यू बाबाई